तो दोस्तों आज की video में हम देखने वाले हैं कि जब open tank and close tank के लिए level measurement करते हैं तो उनके लिए हम रेंजेस का कैलकुलेशन कैसे करते हैं, open tank के लिए कैसे रेंज कैलकुलेट करेंगे एंड closed tank के लिए रेंज कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो आज की video में केवल एक फॉर्मूले का यूज करके हम रेंज कैलकुलेशन को समझेंगे। यहाँ पर आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि open tank के लिए हम पॉजिटिव रेंज क्यों लेते हैं एंड अगर जब closed tank होता है तो उसके लिए हम निगेटिव रेंज क्यों लेते हैं। तो वो फॉर्मूला होता है H is equals to P upon S G, या हम ये भी बोल सकते हैं P is equals to H multiply by S G. यहाँ पर H height है, P pressure है एंड एस जी का मतलब है स्पेसिफिक ग्रेविटी। तो अब हम समझेंगे कि open tank के लिए लेवल का कैलकुलेशन कैसे किया जाता है। open tank का मतलब हुआ कि ऐसा टैंक जो ऊपर की साइड से ओपन हो, खुला हुआ हो। तो यहाँ पर आपको एक छोटी सी ट्रिक यूज करनी है, आपको हाइट देखनी है L R V and U R V पर। एल आर वी का मतलब होता है दोस्तों lower range value and U R V का मतलब होता है अपर रेंज वैल्यू। चलिए सपोज करते हैं कि कोई एक open tank है एंड उसकी हाइट है 10 मीटर। तो 10 मीटर को अगर हम एम एम डब्ल्यू सी में कन्वर्ट करें तो वो होंगे दस हज़ार एम एम डब्ल्यू सी। ये बहुत सिंपल है समझना, क्योंकि एक मीटर में एक हज़ार एम एम होंगे तो 10 मीटर में दस हज़ार एम एम हो गए। देखो दोस्तों, एल आर वी मतलब लोअर रेंज वैल्यू पर हाइट यूजुअली ज़ीरो होती है, तो बॉटम पर जो प्रेशर लगेगा वो कितना होगा उसको समझ लेते हैं। तो प्रेशर का फॉर्मूला अभी हमने पढ़ा था P is equals to H into S G, मतलब स्पेसिफिक ग्रेविटी। तो H मतलब हाइट ज़ीरो है तो प्रेशर कितना हो गया ज़ीरो, तो एल आर वी हमको मिल जाएगी ज़ीरो। अब यू आर वी मतलब अपर रेंज वैल्यू पे जो हाइट होगी वो होगी 10 मीटर, मतलब दस हज़ार एम एम डब्ल्यू सी। तो बॉटम पर जो प्रेशर पड़ेगा वो कितना होगा, चलिए इसको समझ लेते हैं। प्रेशर हो गया H इंटू एस जी, तो यहाँ पर H है 10,000, तो प्रेशर भी हो जाएगा ten thousand M M W C अगर हम स्पेसिफिक ग्रेविटी को 1 मान के चलें। अगर स्पेसिफिक ग्रेविटी की वैल्यू 1 से अलग है तो हम 10,000 को स्पेसिफिक ग्रेविटी वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो जितनी भी वैल्यू होगी वो प्रेशर की वैल्यू हो जाएगी।
तो हमारे इस केस में यू आर बी की वैल्यू होगी ten thousand M M W C. देखो दोस्तों, रेंज होती है L R V to U R V, तो रेंज कितनी हो गई, एल आर वी आ रही थी जीरो और यू आर वी आ रही थी पॉजिटिव, तो जीरो से पॉजिटिव में रेंज हो गई open tank के लिए अगर हम लेवल का कैलकुलेशन करेंगे तब। तो open tank के लिए लेवल का कैलकुलेशन समझने के बाद में अब हम closed tank के लिए लेवल का कैलकुलेशन समझेंगे। तो दोस्तों closed tank के लिए भी आपको वही ट्रिक याद रखनी है, हाइट आपको L R B and U R B पर देखनी है। इसके अलावा हम फॉर्मूला भी वही यूज करने वाले हैं, P is equals to H into S G. Differential pressure दो प्रेशर्स के बीच का डिफरेंस होता है, तभी तो हम उसको Differential Pressure बोलते हैं। तो Differential Pressure निकालने के लिए हम एच पी पोर्ट के प्रेशर में से एल पी पोर्ट के प्रेशर को माइनस कर देंगे, मतलब सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो चलिए इस इमेज से समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए minimum level and maximum level के बीच की जो हाइट है वो है H one. Transmitter and H P port के बीच की जो हाइट है वो है एच टू। टैंक में जो फ्लूइड भरा हुआ है उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी है एक्स वन या S G one. L P की जो इम्पल्स लाइन में फ्लूइड फ्लो हो रहा है, मान लीजिए उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी है एक्स टू या एस जी टू। अभी ये इमेज आगे कैलकुलेशन में बहुत काम आने वाली है। तो अब हम जीरो लेवल पे प्रेशर कैलकुलेट करेंगे, मतलब एल आर बी कैलकुलेट करेंगे। तो उसके लिए अभी हमने Differential Pressure का फॉर्मूला भी पढ़ा था, तो वही फॉर्मूला हमको यूज करना है। तो एच पी लेग पर लगने वाला प्रेशर हो जाएगा H two into S G one, क्योंकि यहाँ पर एच टू वो हाइट है जो ट्रांसमीटर की एच पी लेग से है, and S G one tank में भरे हुए फ्लूइड की स्पेसिफिक ग्रेविटी है। ट्रांसमीटर की एच पी पोर्ट से हाइट H two usually zero रखी जाती है। कभी-कभी एच टू जीरो नहीं होती है तो उसकी कुछ वैल्यू होती है, जैसे कि हंड्रेड या टू हंड्रेड एम एम इस तरह से हो सकती है। अगर हम एच टू को जीरो लेते हैं तो एच पी लेग पर लगने वाला प्रेशर कितना हो गया, ज़ीरो।
एल पी लेग पर लगने वाला प्रेशर हो जाएगा H one plus H two multiply by S G two. L P leg transmitter से H one plus H two height पर होगी। एल पी लेग में हमने स्पेसिफिक ग्रेविटी मानी थी एस जी टू। दोस्तों यूजुअली स्पेसिफिक ग्रेविटीज़ की वैल्यू इक्वल होती है, मतलब एस जी वन की वैल्यू एस जी टू के बराबर होती है। एक बात आप आसानी से समझ सकते हैं कि H one plus H two की वैल्यू हमेशा एच टू की वैल्यू से बड़ी होगी। अब अगर हम एल आर बी मतलब जीरो लेवल पर प्रेशर का फॉर्मूला दोबारा से देखें तो यहाँ से आप समझ जाएंगे कि देखो एच पी लेग पर जो प्रेशर लग रहा था अभी हमने देखा था वो कितना था, zero, and L P leg पर जो प्रेशर लग रहा था उसकी कुछ ना कुछ वैल्यू थी। तो जीरो में से अगर कोई भी चीज़ हम घटाएंगे, कोई भी वैल्यू हम घटाएंगे तो वो निगेटिव में आएगी। तो इसका मतलब एल आर बी यहाँ पर निगेटिव में हो जाएगी। तो I think आपको समझ में आ गया होगा कि एल आर बी निगेटिव में क्यों होती है क्लोज टैंक के लिए। अब हम मैक्सिमम लेवल मतलब हंड्रेड परसेंट लेवल पर कैलकुलेशन करेंगे एंड वो कैलकुलेशन होगा यू आर बी के लिए। तो हम वही फॉर्मूला लगाएंगे डिफरेंशियल प्रेशर के लिए जो लगा रहे थे, मतलब एच पी लेग पर लगने वाला pressure minus L P leg पर लगने वाला प्रेशर। एच पी लेग पर लगने वाला प्रेशर होगा H one plus H two multiply by S G one. थोड़ा इसको समझते हैं। देखो जब टैंक पूरा भरा हुआ होगा तब ट्रांसमीटर से जो टैंक की फुल हाइट है वो होगी H one plus H two, and जो फ्लूइड भरा हुआ है टैंक में उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी हम मान के चल रहे हैं एस जी वन, तो इसलिए ये फॉर्मूला बन जाएगा। अब जो एल पी लेग पर लगने वाला प्रेशर होगा वो होगा H one plus H two multiply by S G two. L P leg की हाइट कितनी है, H one plus H two, and L P leg में जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है उसको मान के चल रहे हैं हम एस जी टू। अब मान लीजिए ट्रांसमीटर से एच पी लेग की जो हाइट एच टू है वो जीरो है एंड स्पेसिफिक ग्रेविटीज इक्वल हैं, तब H P leg and L P leg पे लगने वाला प्रेशर बराबर हो जाएगा। तो जो प्रेशर डिफरेंस हम H P and L P के बीच में कैलकुलेट कर रहे थे वो जीरो हो जाएगा एंड you are we भी जीरो हो जाएगा।
अब किसी भी ट्रांसमीटर की रेंज होती है L R B to U R B. L R B हमने निकाली थी वो थी निगेटिव, एंड you R B अभी हमने देखी वो हो गई जीरो। तो रेंज कितनी हो गई निगेटिव से लेके जीरो तक। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की video. Thanks for watching the video. ये video आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अपने दोस्तों के साथ इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। video पसंद आई हो तो उसको लाइक कर दें। हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें।